Dear viewers, please like and subscribe the channel and press the bell icon ताकि आने वाले तमाम videos आप तक पहुंच सके। Dear students, this is the last session of our sentence formation sessions which is session 11. ये जो हमारा आखिरी सेशन है जो हम सिलसिलेवार जुमले कैसे बनाए जाते हैं वो सीखते रहे उस सिलसिले का ये आखिरी सेशन है जो कि Future Perfect Progressive Tense है। अगर आपने पिछले videos मिस किए हैं तो आगे के जो Sentence formation के सेशन से हैं उसमें जो जुमले बनाया बनाने के लिए जो फॉर्मेशन वगैरह आप लोगों को सिखाए जा रहे हैं वो समझना आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि पिछले videos भी आप लोग लगातार सिलसिलेवार देखते आएँ, क्योंकि अगर आप लोगों ने पिछले videos देखे हैं लगातार उस पर आप लोगों ने जुमले बनाए हैं तो यकीनन आप लोगों के लिए जुमले बनाना आसान होता गया होगा। So dear students, in this session we will learn about Future Perfect Progressive Tense, ज़माना मुस्तकबिल मुकम्मल जारी। Now Affirmative sentence, इकरारिया जुमला। इन Affirmative sentence subject के साथ हेल्पिंग वर्ब शैल या विल इस्तेमाल होता है और उसके बाद हैव के साथ बीन और वर्ब का ING form. So the sentence will be I we shall have been going, और अगर subject you we they he she it है तब will have been going. So the sentence will be I shall have been going and you will have been going. When we say I shall have been going तो मतलब होगा मैं जाता रहा हूँगा, you will have been going तुम जाते रहे होंगे। This is Affirmative sentence, इकरारिया जुमला। Now next is Negative sentence, इनकारिया जुमला। इन Negative sentence सब्जेक्ट के साथ हेल्पिंग वर्ब शैल या विल इस्तेमाल होगा अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट और हैव के साथ नॉट लगेगा और बाकी का फॉर्मेट सेम रहेगा, बीन के साथ वर्ब का ING form. So the sentence will be I we shall have not been going या you they he she it के साथ will have not been going. In this way sentence will be I shall have not been going and you will have not been going. When we say I shall have not been going तो मतलब होगा मैं नहीं जाता रहा होऊंगा। You will have not been going तुम नहीं जाते रहे होंगे। He will have not been going वो नहीं जाता रहा होगा। इस तरीके से।
डियर स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको बार बार बताया जाता है, जो भी हम फॉर्मेट देख रहे हैं, नया फॉर्मेट, उसको राइट डाउन करना है। उस पर दिए हुए फॉर्मेट के मुताबिक आपको जुमले बनाने हैं और जुमले आप मानी के साथ बनाएंगे, ये याद रखना है ताकि आपको बेहतर तौर से समझ में आए। Now next kind of sentence is verbal question, जिसे हम सवालिया जुमला या यस नो टाइप क्वेश्चन भी कहते हैं। और Verbal Question काहे से शुरू होता है? हेल्पिंग वर्ब से। यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब शैल या विल इस्तेमाल होगा अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट। उसके बाद हैव बीन और वर्ब का आई एन जी फॉर्म। सो इस तरीके से अगर सब्जेक्ट आई और वी है तो हेल्पिंग वर्ब शैल, और अगर यू दे ही शी इट है हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल होगा विल। इस तरीके से जुमला बनेगा shall I have been going and will you have been going. When we say shall I have been going तो मतलब होगा क्या मैं जाता रहा हूँगा। Will you have been going, क्या तुम जाते रहे होंगे। This is verbal question. Now next kind of sentence wh type question. और जैसे कि आप, आपको पता चल चुका होगा कि डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन की शुरुआत होती है डब्ल्यू एच वर्ड से। बाकी का जो फॉर्मेट है वो जैसे हमने Verbal Question का देखा फॉर्मेट बिल्कुल वैसा ही रहेगा। सो, यहाँ पर हम डब्ल्यू एच वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं वेयर, तो अगर सब्जेक्ट आई वी है तो रहेगा where shall I we have been going, और अगर सब्जेक्ट यू वी दे है तो इस्तेमाल करेंगे विल, तो जुमला बनेगा where will you they been going, इस तरीके से। Now where shall I have been going and where will you have been going. जब हम कहते हैं where shall I have been going तो मतलब होगा मैं कहाँ जाता रहा हूँगा। Where will you have been going, तुम कहाँ जाते रहे होंगे। This is the wh type question. और ये हमारे जो सेशन हम अभी तक लगातार देखते आ रहे थे जिसमें हम जुमले बनाना सीख रहे थे, उसका लास्ट सेशन था। डियर स्टूडेंट्स, आपने अगर तमाम videos देखे हैं तो पूरी पूरी उम्मीद है कि आप जुमले बनाना बेहतर तौर से समझ चुके होंगे और ये आप लोगों के लिए इंग्लिश सीखने के लिए बहुत ही कारामद साबित होगा। बस सबसे अहम शर्त यह है कि आप जो भी जुमले आप बनाना सीख रहे हैं उसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। आज के सेशन में हमने देखा कि Future Perfect Progressive Tense में जो हमने जुमले बनाए हैं वो इस तरीके से हैं। सबसे पहले Affirmative, I shall have been going.
मैं जाता रहा हूँगा। I shall not have been going, मैं नहीं जाता रहा हूँगा। Shall I have been going, क्या मैं जाता रहा हूँगा। Where shall I have been going, मैं कहाँ जाता रहा हूँगा। उसके बाद अगर सब्जेक्ट ही है तो he will have been going, वो जाता रहा होगा। He will not have been going, वो नहीं जाता रहा होगा। Will he have been going, क्या वो जाता रहा होगा। Where will he have been going, वो कहाँ जाता रहा होगा। देखिए जिस तरीके से यहाँ आपके सामने जुमले बनाए गए, इसी तरीके से आप अलग-अलग सब्जेक्ट्स के इस्तेमाल करते हुए अलग-अलग टाइप के टेंस पर अलग-अलग सेंटेंसेस को बनाइए, उसके मानी लिखते चलिए। अगर आप थोड़ा मेहनत इस पर करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो आप इस बात पर बिलीव कीजिए, यकीन रखिए कि आप जुमले बनाना आसानी से सीख जाएंगे। सो डियर स्टूडेंट्स, इंग्लिश सीखने के लिए जो हम मुख्तलिफ सेशंस अभी तक बनाते आ रहे हैं, जिस, जिसको आप देख रहे हैं, जिसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, आगे भी हम इंग्लिश ग्रामर साथ ही साथ सिलेबस से रिलेटेड टॉपिक्स पर भी मुख्तलिफ वीडियोस आप तक पहुंचाए जाएंगे। So keep watching the channels and don't forget to like and subscribe and press the bell icons. और जो दिए गए टेस्ट हैं उसे भी आप कंप्लीट कीजिए। So now see you in next sessions of easy English learning.
Dear viewers, please like and subscribe the channel and press the bell icon ताकि आने वाले तमाम videos आप तक पहुंच सके।